चाचा भतीजा मिलकर अभी कह रहे हैं कि आपको परीक्षा देने में क्या दिक्कत है। भाई हमको परीक्षा देने में दिक्कत नहीं है, लेकिन हम चुनाव आयोग से ये भी मांग करते हैं कि चुनाव लड़ने वाले का भी चुनाव आयोग पहले परीक्षा ले और जो पास करता है तभी उसको चुनाव में खड़ा होने का मौका दे। अगर इसको लागू कर देता है तो हम जो भी परीक्षा देने के लिए कहें हम परीक्षा देने के लिए तैयार हैं।
आएगा। तेजस्वी सरकार जिस समय सरकार में नहीं थे उस समय बोले थे कि हमारा जब सरकार आएगा तो पहला कलम से पहला कैबिनेट के मंत्री में दस लाख युवाओं को नौकरी देंगे।
कि चुनाव के समय जो घोषणा पत्र में लागू करते हैं, यदि पांच साल में पूरा नहीं किए तो एक ऐसा नियम बना देवे कि उस नेता पर देशद्रोह का आरोप लगे।
आजीवन चुनाव नहीं लड़े।
आजीवन चुनाव नहीं लड़े, अपने लिए क्यों नहीं बनाता है?
पूर्व से नियोजित शिक्षक जो भी हैं वो बनिहार के तरह खट रहे हैं। दस्ता परीक्षा दिए, वो क्या क्या ना जाने कितने परीक्षा दिए, और अब सरकार बोलती है कि फिर परीक्षा दे तब नियमित होंगे। ये कहाँ के नियम है? नियोज और अगर नहीं सरकार वापस लेती है नए नियम नियमावली को, तो पहले पूरे बिहार में जातीय जनगणना का भी बहिष्कार करते हैं हम लोग।
दिक्कत हो रहा है।
सरकार हम लोग के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। हम लोग टेट ले स्टेट ले कोई भी परीक्षा।
गुरुजी की ये बताइए कि आप लोग क्षेत्रीय विधायक को मंत्री सांसद विधायक बना देते हैं, ये तो मामला यहीं से सोल्व हो, हो जाते हैं। ये सांसद भवन जाते हैं, विधानसभा जाते हैं, हाउस चलती है।
है छलवा है। वो सरकार हम लोग के साथ एक धोखा है, धोखा दिए हैं।
आप एक पचास साल के, आपने जैसा कहा कि पचास साल के उम्र के लोगों को पच्चीस साल के उम्र के साथ दौड़ाना चाहिएगा तो उसके साथ कितना देर दौड़ेगा? इससे ये मनसा लगता है कि परीक्षा लेके हमको राज्यकर्मी का दर्जा देंगे, तो फिर हमारे साथ आपने जो वादा किया था वो वादा कहाँ गया? भाई कोई भी युवा बीपीएससी के माध्यम से परीक्षा देगा तो शिक्षक क्यों बनेगा? वह बीडीओ सीओ क्यों नहीं बनेगा? प्रशासनिक पदाधिकारी में क्यों नहीं जाएगा? तेजस्वी जी जो हैं अभी उप मुख्यमंत्री, इनकी जो पार्टी है यह चुनाव के पूर्व भी और अभी भी ये बात कर रही थी, इन्होंने इस दिशा में प्रयास भी प्रारंभ किया था।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ अभी सभी सरकारी शिक्षक का यहाँ पर जमावड़ा लगा है और सरकारी शिक्षक के साथ हमेशा कुछ ना कुछ टोल मटोल होते रहते हैं, कुछ ना कुछ इनके साथ दिक्कत परेशानी आती है। हालांकि अभी चल चल चिलचिलाती धूप में इन लोग धरना पर हैं, एक दिवसीय धरना पर हैं। और अभी हमारे साथ मौजूद हैं जिला जिला उपाध्यक्ष सह जिला उपाध्यक्ष सह प्रखंड अध्यक्ष परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ का अनिल सिंह है और साथ में छठू सर भी मौजूद हैं। सभी लोग जितने भी हैं सभी शिक्षक कर्मी हैं। हालांकि सरकार कुछ नियमावली इनके विरुद्ध खिलाफ कुछ निकाल दी है, जिस कारण शिक्षकों में काफ़ी आक्रोश व्याप्त है। उसी मुद्दे पर मैं जानने का प्रयास करूंगा। सर, क्या दिक्कत है आप लोगों को?
दिक्कत यह है कि हम लोग पिछले पंद्रह सत्रह साल से नियोजित शिक्षक के रूप में काम कर रहे हैं और एक उम्मीद सरकार के तरफ से हमेशा मिलते आया है कि आपको राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा।
जी। हम्म।
खासकर हमारे तेजस्वी जी जो हैं अभी उप मुख्यमंत्री, इनकी जो पार्टी है, यह चुनाव के पूर्व भी और अभी भी ये बात कर रही थी। इन्होंने इस दिशा में प्रयास भी प्रारंभ किया था। चंद्रशेखर यादव जी इनके संगठन के तरफ से शिक्षा मंत्री हैं बिहार के, उन्होंने सभी शिक्षक संघ के लोगों को बुलाया था कि कैसे आपके नियमावली में सुधार किया जाए। बातें हुई, उन्होंने आश्वासन भी दिया कि आपको राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा और आपके सेवा शर्त में भी सुधार कर दिया जाएगा।
दिया जाए।
इसके विपरीत अभी 10 अप्रैल को सरकार ने जो नियमावली कैबिनेट से पास किया वो बहुत ही आश्चर्यजनक है। जो नियोजित शिक्षक पंचायती राज के तहत थे उनको पंचायती राज में ही छोड़ दिया और एक शिक्षक का नया संवर्ग खड़ा कर दिया और कहता है कि उनकी परीक्षा आयोग के माध्यम से लेकर उनको नियुक्त किया जाएगा। तो आप सोच सकते हैं कि एक शिक्षक बनने के लिए पहले वह बीएड में टेस्ट, क्या कहते हैं, इंट्रेंस टेस्ट देता है, फिर उसकी बीएड में एडमिशन होती है।
शिक्षक।
बीएड करने के बाद वह फिर टेट की परीक्षा देता है, टेट का परीक्षा पास करता है, इसके बाद फिर शिक्षक के पद पर उसकी नियुक्ति होती है। और उसके बाद ही भी कह रहे हैं कि नहीं, अब आयोग के द्वारा परीक्षा ली जाएगी और तब आपको शिक्षक के रूप में नियुक्त किया जाएगा। तो भाई, कोई भी युवा बीपीएससी के माध्यम से परीक्षा देगा तो शिक्षक क्यों बनेगा? वह बीडीओ सीओ क्यों नहीं बनेगा? प्रशासनिक पदाधिकारी में क्यों नहीं जाएगा? और जब पहले से आपके पास चार सवा चार लाख नियोजित शिक्षक कार्य कर रहे हैं तो उसको आपको इस नियमावली में पहले समाजित कर, समांजित कर लेना चाहिए था। इसके बाद आगे जो नियमावली में आपको परिवर्तन करना था करते, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया, उनको जहाँ था वहीं पर छोड़ दिया। और वो कहते हैं कि अब आपको भी ज़रूरत पड़ेगा तो इस प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेना पड़ेगा। अब समझिए कि जो शिक्षक 45 साल 50 साल की उम्र में चले गए हैं, और वो
बड़ा सोचने वाली बात है। बिहार सरकार थोड़ा देखिए कि सर का उम्र अभी कितना हो रहा है और इस बुढ़ापे की उम्र में आप इनसे एग्जाम लेंगे और ना जाने कौन कौन से प्रक्रिया इनसे पूछेंगे, तो शायद लगता है कि बुढ़ापे में जो घोड़े के साथ रेस लगाना चाहते हैं तो शायद लगता है कि इनसे तो नहीं होगा। ये सोचने वाली बात है कि अब इनसे परीक्षा लिया जाएगा, क्या क्या मतलब कि नियम आ रहे हैं।
मतलब इससे ये मनसा लगता है कि परीक्षा लेके हमको राज्यकर्मी का दर्जा देंगे, तो फिर हमारे साथ आपने जो वादा किया था वो वादा कहाँ गया? जब आप विपक्ष में जाते हैं तो आपका सुर बदल जाता है, पक्ष में आते हैं तो आपका कार्य करने का पद्धति ही अलग हो जाता है। सवाल ये नहीं है कि आप परीक्षा लीजिएगा, परीक्षा आप लेते, शुरू से लेते, हम तो परीक्षा देते ही आ रहे हैं।
हम परीक्षा देने से पीछे नहीं हटते हैं, लेकिन आप एक पचास साल के, आपने जैसा कहा कि पचास साल के उम्र के लोगों को पच्चीस साल के उम्र के साथ दौड़ाना चाहिएगा तो उसके साथ कितना देर दौड़ेगा? ये बड़ी विडंबना है कि बिहार में एक ऐसी सरकार है जो कहती है कि हम सुशासन की सरकार हैं, हम गरीबों के मसीहा हैं, लेकिन इस साढ़े चार लाख चार लाख शिक्षकों में वैसे ही लोग हैं जो गरीब परिवार से आते हैं, इसीलिए आपके यहाँ चार हज़ार, पाँच हज़ार से नौकरी कर रहे थे।
सर, एक सवाल आपसे और रहेंगे कि आज तेजस्वी प्रसाद यादव जी बने हुए हैं, वो, वो भी उप मुख्यमंत्री के पद पर है। अभी तो बिहार का मुखिया नीतीश कुमार जी हैं माननीय, और न जाने कई वर्षों से नीतीश कुमार जी हैं, चाहे वो भाजपा में जाएं या फिर आरजेडी में हैं। तो भाजपा की भी सरकार में नीतीश कुमार जी रह चुके हैं। पहले आप लोगों ने आ, उनके प्रति अपने प्रति ऐसा आपने नहीं बताया?
नहीं, पहले से हम लोग ये करते आ रहे हैं। इस मामले को लेकर हम लोग सर्वोच्च न्यायालय में भी गए, सर्वोच्च न्यायालय को भी कहीं ना कहीं सरकार ने खरीदने का प्रयास किया। हम कोई आक्षेप नहीं लगा रहे हैं। समान काम का समान वेतन कर्मी का संवैधानिक अधिकार है। एक ही विद्यालय में कई तरह के शिक्षक काम करते हैं, उनको कई तरह का वेतन दिया जाता है, काम समान लिया जाता है, काम एक तरह का लिया जाता है। संविधान में यह प्रावधान है कि अगर समान काम किसी से आप लेते हैं तो उसको वेतन भी समान देना है। लेकिन आप नियोजित शिक्षक को चार हज़ार, पाँच हज़ार में काम करा रहे हैं, वहीं पर नियमित शिक्षक है उसको एक लाख रुपया वेतन मिल रहा है, ये कहाँ की समानता है? हम मांग उस समय से करते आ रहे हैं, लेकिन हमको दुख इस बात का है कि इस सरकार में तेजस्वी जी हैं। तेजस्वी जी ने वादा किया था कि हम घोषणा पत्र में इनका है कि हम राज्यकर्मी का आपको दर्जा देंगे। ठीक है, नीतीश जी आज इस सरकार के मुख्यमंत्री हैं, लेकिन आपको उसका विरोध करना चाहिए था। आप नीतीश जी के सुर में सुर मिलाकर कहते हैं कि नहीं है, चाचा भतीजा मिलकर भी कह रहे हैं कि आपको परीक्षा देने में क्या दिक्कत है।
चाचा भतीजा।
भाई, हमको परीक्षा देने में दिक्कत नहीं है, लेकिन हम चुनाव आयोग से ये भी मांग करते हैं कि चुनाव लड़ने वाले का भी चुनाव आयोग पहले परीक्षा ले और जो पास करता है तभी उसको चुनाव में खड़ा होने का मौका दे। अगर इसको लागू कर देता है तो हम जो भी परीक्षा देने के लिए कहें हम परीक्षा देने के लिए तैयार हैं। और दूसरे को सलाह दे रहे हैं कि आप परीक्षा पर परीक्षा दीजिए, और वेतन और गिरते जा रहा है। सरकारी शिक्षक का वेतन तिरानवे सौ का स्केल का होता है, इन्होंने नियमावली बनाया, ये भी घोषणा नहीं किया कि हम तिरानवे सौ का स्केल आपको देंगे, नया नियमावली में भी नहीं।
नया नियमावली में भी नहीं।
क्या छल कर रहे हैं, ये धोखा दे रहे हैं। लाखों युवा जो बीएड करके टेट पास करके इस राज्य में बैठे हुए हैं, उनके साथ भी छल कर रहे हैं। जो काम कर रहे हैं वो तो अब हताश हैं ही
सी टेक बी टेक।
कि उनको आपने इस हाल में छोड़ दिया है कि उनके परिवार का भरण पोषण आगे चल के कैसे होगा। एक कर्मी 40 साल तक नौकरी करेगा और रिटायर होगा तो उसको पैकेट में कोई एक नया पैसा नहीं मिलेगा। उसके भविष्य के सुरक्षा के लिए सरकार कोई व्यवस्था नहीं की है।
आप समझ सकते हैं कि ऐसे सरकार
अब मैं चाहूँगा प्रखंड उपा औरंगाबाद जिला उपाध्यक्ष अनिल सर से, अनिल कुमार सिंह से मैं जानने का प्रयास करूँगा कि इनका मांग क्या है और ये सरकार के प्रति क्या कहना चाहते हैं।
हम लोग को सरकार के प्रति ये कहना है कि दस के जो नया नियमावली जो लागू किए हैं वो सरकार हम लोग के साथ एक धोखा है, धोखा दिए हैं। जो पहले भी नियम में लागू हुआ था हम लोग के कि आप लोग के वेतनमान दिया जाएगा, संभर जिला संभर शिक्षक की दर्जा दिया जाएगा। तेजस्वी सरकार जिस समय सरकार में नहीं थे उस समय बोले थे कि हमारा जब सरकार आएगा तो पहला कलम से पहला कैबिनेट के मंत्री में दस लाख युवाओं को नौकरी देंगे, जिसमें आप लोग को भी समान काम का समान वेतन देंगे। इसके बाद नीतीश सरकार चाचा भतीजा दोनों मिलकर इधर जल्द में जो दस तारीख को जो नियमावली निकालने का काम किया है वो सिर्फ छलवा है, हम लोग के साथ धोखा है। और जब तक हम लोग इसको घोषणा किए हैं, आज एक दिवसीय धरना देने का मुख्य कारण वजह यही है कि हम लोग 24 घंटा के मोहलत दिए थे कि 24 घंटा के अंदर नियमावली वापस लो, नहीं तो हम लोग दूसरे दिन से धरना करके और हम लोग जनगणना का काम को बहिष्कार करेंगे। मुख्य रूप से आज धरना करने का मकसद हम लोग का यही है कि हम लोग को नियमावली जब तक वापस नहीं लेंगे तब तक हम लोग जनगणना को बहिष्कार करेंगे। ये सरकार धोखा दे रही है, छलवा है।
आवाज तो हम एक हैं।
ठीक,
तो आ, मैं थोड़ा चाहूँगा कि तेजस्वी प्रसाद यादव जी, अब नीतीश कुमार जी शायद लगता है कि प्रधानमंत्री के दावेदार बनने वाले हैं, प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। बिहार में लगता है कि अब उन्हें नहीं रहना है। अब बिहार में शायद लगता है कि इस बार मुख्यमंत्री रहे या ना रहे नीतीश कुमार जी, लेकिन तेजस्वी प्रसाद यादव जी, आप युवा दिलों का धड़कन है, आपको लोग काफ़ी चाहते हैं, आपको भविष्य का मुख्यमंत्री हैं, भावी मुख्यमंत्री हैं, आपको इन शिक्षकों का दर्द समझना चाहिए कि चिलचिलाती धूप में इन लोग शिक्षक जो सही ढंग से पैसा कमा रहा है, एक तो पे, पेमेंट समय पर मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, यहाँ पे बालू माफिया, शराब माफिया का बोलबाला है और शिक्षक रोड पर आपसे तरस के भीख मांग रहे हैं।
हम लोग वोट दे के बनाए हैं,
बड़ा सोचने वाली बात है, इनके बीवी बच्चे बाल बच्चे कैसे जिएंगे, कैसे खाएंगे, आ, ये सोचने वाली बात है।
भूख मर रहा है। थोड़ा सा नरेंद्र
और सिर्फ आपको, और मैं शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव जी से भी कहना चाहूँगा, मैं विनम्र विनती विनती करना चाहूँगा कि ऐसे ऐसे शिक्षकों के लिए आप लोग कुछ सोचें और शिक्षकों का क्या कहना है आप जरूर समझ रहे होंगे।
हमने गोरों से लड़ा था और चोरों से भी लड़ेंगे।
हाँ, नरेंद्र जी के बोलिए दो।
सर, शिक्षक नियमावली 2023 को हम लोग संयुक्त मोर्चा के तहत जोरदार विरोध करते हैं, क्योंकि इससे पहले माननीय शिक्षा मंत्री महोदय ने शिक्षक संगठनों के साथ वार्ता कर यह पूर्ण आश्वासन दिया था कि हम शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देंगे, लेकिन ठीक उसके विपरीत हुआ। जो 10 अप्रैल को कैबिनेट ने जो नियमावली पास किया है वह हम लोग के लिए मैंने बिल्कुल गलत है। और उस नियमावली के अंतर्गत सरकार यदि हम लोगों को राज्यकर्मी का दर्जा नहीं देती है तो कल आज से होने वाले जातिगत गणना का काम हम लोग पूरे बिहार में बंद कर दिए हैं और तब तक बंद रहेगा जब तक सरकार हम लोग को उसमें समाहित नहीं करेगी।
अच्छा सर, एक सवाल आप लोग से रहेगा गुरुजी की, ये बताइए कि आप लोग क्षेत्रीय विधायक को मंत्री, सांसद, विधायक बना देते हैं, ये तो मामला यहीं से सोल्व हो, हो जाते हैं, ये सांसद भवन जाते हैं, विधानसभा जाते हैं, हाउस चलती है, क्या आपकी आवाज़ ये नहीं उठा सकते हैं? आपके मंत्री जी और आपके मुख्यमंत्री जी के पास ये खबर नहीं पहुंचा सकते हैं?
सर, जो सत्तारूढ़ दल के विधायक और मंत्री होते हैं, वो मतलब जो मुखिया होते हैं सरकार का, उनका वो गुलाम होते हैं। किसी को आवाज़ निकालने के लिए क्षमता ही नहीं है। जब यही विपक्ष में थे तो हम विपक्ष के विधायक थे या विपक्ष के जब मंत्री थे तो पूर्ण रूप से हमारे हर धरना प्रदर्शन या कार्यक्रम में बैठ करके और पूर्ण आश्वासन देते थे। लेकिन जब सरकार बन गई तो हमारे यहाँ औरंगाबाद जिला से छः विधायक है आरजेडी का, सरकार का विधायक है, लेकिन एक आवाज़ नहीं सुनेंगे, चूँकि सरकार के विपक्ष में बोलने का दम नहीं है इन लोगों को।
एक टीचर हैं संतोष सर इनका नाम है, और संतोष जी से मैं जानने का प्रयास करूँगा कि कहाँ से आप हैं?
हम मध्य विद्यालय गोपालपुर बारूर प्रखंड है, भोपालपुर पंचायत में है।
बारून प्रखंड। क्या सरकार आप लोग के साथ व्यवहार कर रही है और क्या आप लोग को दिक्कत हो रहा है?
सरकार हम लोग के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। हम लोग टेट ले, स्टेट ले, कोई भी परीक्षा ले, लेकिन जब तक हम लोग को पहले फुलफिल कर ले, पहले हम लोग को राजकर्मी का दर्जा दे दे, उसके बाद जो भी नियम बनाना है इन लोग को ये बनाए। हम टेस्ट देने के लिए, स्टेट देने के लिए जो भी परीक्षा ले, हम देने के लिए तैयार है और सहर्ष आए हैं।
हम लोग दे के आए हैं, ऐसे ही नहीं आए हैं।
आप जब आप हम लोग के कह रहे हैं कि आप ये बीपीएससी का एग्ज़ाम देने के लिए कह, कह रहे हैं, क्या बीपीएससी एग्ज़ाम हम लोग सब भी देंगे?
हम लोग करके आए हैं।
जितना सीट है आपके यहाँ उतना ही नहीं हम लोग सफल होंगे।
जो, जो भी देखिए यहाँ हम लोग शिक्षक बनने का जो भी प्रोसेस है उसको फुलफिल करके आए हैं। जहाँ तक टेट का सवाल है, सी टेट का सवाल है, मैं खुद बिहार टेट पास शिक्षक हूँ, लेकिन ये जो नई नियमावली आई है इसका विरोध मैं इसलिए कर रहा हूँ कि जो नए स्टूडेंट आएंगे उनसे हमारा मुकाबला आप क्यों करवा रहे हैं। हमारा विभागीय एग्जाम आप ले लें, चूँकि हम लोगों ने 10 साल तक आपके विद्यालय में सेवा दिया है, हमने 10 साल तक खुद के लिए नहीं पढ़ा है, बच्चों को पढ़ाया है।
हालांकि सरकार को इस पर विचार करनी चाहिए, नहीं तो वो दिन दूर नहीं होंगे जो आपके औरंगाबाद जिला से छः छः विधायक जीत कर जा रहे हैं और छः छः यहाँ और अपने जिला के लिए या फिर हर एक शिक्षकों के लिए आप नहीं सोच रहे हैं, पूरा बिहार भर की ये बात है। तो शिक्षकों के साथ ऐसा सौतेला व्यवहार अगर आप लोग करेंगे तो आने वाला समय में शिक्षक हो या फिर जनता हो, यही शिक्षक आपको बूथ पर आपके विधायक और मंत्री सांसद बनाकर भेजने का काम करते हैं।
इसलिए चाहें
हर एक तरीके से शिक्षक के साथ बनिहार मजदूर की तरह काम लिया जाता है, चाहे वो चुनाव हो, न जाने कौन कौन से काम हो, हर एक वर्ग में शिक्षक को लगाया जाता है, लेकिन इनके साथ सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। तो मैं श्री चंद्रशेखर यादव जी से मैं कहना चाहूँगा, शिक्षा मंत्री जी से, कि इनके बातों पर विचार करें।
हम लोग पहले चाहेंगे कि जितने संघर्ष मोर्चा के शिक्षकगण हैं, तमाम शिक्षक जितने जो हैं, हम लोग तबाही चैनल के आपको बहुत धन्यवाद स्वागत करता हूं।
Thank you.
इसलिए कि बहुत हम लोग नाम सुने हैं तबाही चैनल को, इसलिए चाहता हूं कि शिक्षक के ये कड़वा कार्य में आप बहुत धूप चिलाती धूप में आनकर हम लोग को जो ये लेने का काम किए हैं। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद तबाही चैनल को और हमारे पूरे
Thank you sir.
आपसे उम्मीद है कि हमारी बात को आप सरकार तक पहुंचाइएगा और आपकी बात को सरकार सुनेगी।
तमाम।
देखिए अभी हमारे साथ एक और शिक्षक हैं सुधीर कुमार सिंह, और इनसे भी मैं जानने का प्रयास करूंगा कि इनका सरकार से कहना क्या है।
बहुत बहुत धन्यवाद तबाही जी। और मुझे सरकार से यही कहना है, पूरे बिहार में प्रखंड में प्रखंड में एक दिवसीय धरना का आयोजन किया गया है। आयोजन का मुख्य मुद्दा है जो नए नियमावली जो आए है उसमें संशोधन अगर सरकार नहीं करती है, पूर्व से नियोजित शिक्षक जो भी हैं वो बनिहार के तरह खट रहे हैं, दस्ता परीक्षा दिए, वो क्या क्या ना जाने कितने परीक्षा दिए, और अब सरकार बोलती है कि फिर परीक्षा दे तब नियमित होंगे। ये कहाँ के नियम है?
बिल्कुल।
नियोजित शिक्षक को बस और कुछ मांग नहीं है, जो नए नियमावली है उसको सरकार वापस ले और पूर्व से जो भी नियोजित शिक्षक हैं उनको राज्यकर्मी का दर्जा दे।
इसके बाद नया वर्ग बना।
और इसके बाद जो भी उनको लेना है नए तरीका से नियमावली बनाना है, चाहे नियोजित शिक्षक को लेने के बाद वो अपना आज के बाद अपना जो भी उनको लेना है नए नियमावली बना के अपना load S T T T T है, जो बेचारे मेहनत किए हैं रात दिन एक करके वो एग्जाम पास हुए, और फिर कहते हैं कि उनको भी भरना पड़ेगा फॉर्म, तब बीपीएससी द्वारा तब उनका एग्जाम होगा, फिर पास होंगे, और ना जाने फिर होगा कि नहीं होगा ये कौन जानता है।
बिल्कुल।
सबसे बड़ी बात है कि ये बीपीएससी का नहीं है।
और और अगर नहीं सरकार वापस लेती है नए नियम नियमावली को, तो पहले पूरे बिहार में जातीय जनगणना का भी बहिष्कार करते हैं हम लोग, और जब तक अब नियम को वापस नहीं लेती है तब तक हम लोग जातीय जनगणना का बहिष्कार करेंगे।